Hello Everyone, Educators YouTube Channel पे आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम Class 12 HSE महाराष्टर बोड की एक्जाम देने वाले स्टुडेंट्स के लिए Biology का Question Paper देखेंगे ये Question Paper 2020 के बोड एक्जाम में पूछा गया था और Chances है कि इसमें से कुछ important questions इस साल भी पूछे जा सकते हैं आप देख सकते हो maximum marks आपके एक्जाम के लिए 70 है और 3 hours का paper यहाँ पर आपके लिए होने वाला था हाला कि ये साल से आपको extra 30 minutes से मिलने वाले है आपके बोड एक्जाम के लिए educators इस YouTube चैनल पे हम Class 12 HSE Maharashtra Board के students के board exam के related previous year question papers के पूरी series upload कर रहे है इसमें हर एक question paper upload हो रहा है जो practice के लिए important है और इसमें previous year board exam के question papers भी हम हमारे channel पे upload कर रहे है इन सभी videos को पाने के लिए channel को subscribe कीजे और bell icon को भी click कीजे ताकि इन important videos का आप miss ना करे और आपके preparation में आएक पर बूस्ट ला सके है सो हम start करते है question 1 के साथ question 1 है section A का part section A में question 1 में आपको पूछे जाएंगे MCQ questions MCQ questions के लिए सबसे important होता है textbook को पढ़ना बहुत बार textbook message जो textbook के exercises में MCQ questions पूछे जाते है वो ही exams में पूछे जाते है so आपको इन textbook के पीछे के MCQ questions को पढ़ना बहुत ही जादा जरूरी है इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले question के तरफ MCQ question में एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपको 10 MCQ पूछे जाएंगे 10 marks के लिए फिर हम जाता है question 2 में question 2 में आपको कोई भी option नहीं मिलेगा 8 marks के लिए question 2 पूछा जाएगा question 2 में आपको 8 marks के लिए सवाल देखने मिलेंगे और यहाँ पर आपको 8 questions है इसका मतलब हर एक question के लिए 1 mark का weightage है और आपको in questions का answer in one sentence लिखना है in a sentence आपको एक sentence से ज्यादा लिखने की कोई जरूरत नहीं है because यह छोटे questions है और एक mark का एक question होने वाला है तो ज्यादा details ज़रूरी नहीं है इसके बाद हम बढ़ते है section B के तरफ section A में question 1 और question 2 आता है section B में आपको अलग-लग question मिलेंगे total weightage of section 3 is 16 marks और आपको कोई भी 8 सवाल को solve करना इसका मतलब हर एक question के लिए 2 marks का weightage होगा इसके बाद हम आगे बढ़ते है section B के बाद section C के तरफ section C जो है उसको सबसे ज़्यादा weightage होता है section C को 24 marks यह 24 marks का weightage है पूरे section में आपको फिर एक बार आज सवाल पूछे जाएंगे so आपको आज सवालों के लिए 24 marks मिलेंगे इसका मतलब हर एक सवाल के लिए 3 marks का weightage है यह सवाल question number 15 से start होते है और end होते है question number 26 पर इसके बाद हम बढ़ते है section B के तरफ और जिसमें 12 marks के लिए आपको 3 सवाल करना है इसका मतलब हर एक question के लिए 4 marks का weightage होने वाला है section D जो है question number 27 पर start होता है और section D end होता है question number 31 पर इसका मतलब आपको इसमें यह सारे questions मिलेंगे और यहाँ पर आपका paper end हो जाता है इसी के साथ आपके board exam के preparation को और ज़्यादा boost करने के लिए और आपके score को improve करने के लिए class 10 और class 12 के महाराश्टा board के students के लिए एक free of cost mock test series launch हुई है यह test absolutely free है आप सभी students के लिए इसमें आपको 22 से 40 questions पूछे जाएंगे और test का time होगा 45 minutes to 90 minutes यह exams class 10 SSE और class 12 SSE के science and commerce के student फिलेख होगा पाँच बजी यह test होता है अन-academy के platform पे और इन test का फाइदा यह है कि आपको एक analysis मिलती है कि आपने क्या-क्या गलतिया किये है आपके board exam के preparation में आपने सवालों में क्या-क्या गलत जवाब दिये है और उन गलत जवाबों का analysis भी किया जाता है अन-academy के top educators के तरफ से video format हो इसका मतलब आप अपके score को और भी ज़्यादा boost कर पाऊगे इस particular test series को follow करने के बाद इसी के साथ अगर आप अन-academy के platform पे class 11th और 12th के पढ़ाई के लिए 12 months का कोई भी subscription लेते हो तो उस 12 months के subscription के साथ आपको एक महिने का subscription और साथी साथ तीन महिने का subscription free of course मिल सकता है आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी हमें comment section में जरूर बताए फिर एक बार मिलेंगे अगले एक important वीडियो के साथ हमारे इसी channel पे till then good bye